नमस्कार दोस्तों, Tiwari classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में समकालीन हिंदी कहानी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि इस विषय पर चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले समकालीन हिंदी कहानी का थोड़ा परिचय प्राप्त कर लेते हैं। तो ये जो समकालीन शब्द है ये तत्कालीन अथवा एक ही समय का भावबोध का सूचक है, जिसे किसी व्यक्ति या दूसरे के समानांतर एक समान समय अथवा युग में उपस्थिति रहने पर उसे समकालीन माना जाता है। अतः समकालीन शब्द को एक दूसरे के साथ तथा वर्तमान समय के रूप में लिया जाता है। हिंदी में सन 1970 के बाद जब कहानीकारों ने नक्सलवाद, इमरजेंसी, गरीबी, भूख, सांप्रदायिकता, भूमंडलीकरण आदि जैसी सामने घटने वाली समकालीन स्थितियों को अपने कहानी का विषय बनाया तो यह समकालीन कहानी के रूप में जाने जाने लगी, है ना। तो यही है मुख्य परिस्थिति, अर्थात 1970 के बाद जो लिखी गई कहानियाँ, है ना, जिसमें ये टॉपिक्स को कवर किया गया है, उसे समकालीन हिंदी कहानी के रूप में हम लोग जानते हैं। अब क्या है, इसके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझ लेते हैं। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझने से स्पष्ट हो जाएगा कि इस तरह की कहानियाँ रची क्यों गई, है ना। तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में सामान्य रूप से किसानों का जो कृषि संबंधी संघर्ष है, वैसे ही स्त्री समाज के साथ दलित समाज की जो समस्याएं हैं, आदिवासी एवं हाशिए के अन्य समाज, इस बारे में, सांप्रदायिकता का जो समस्या है उस बारे में, एवं अल्पसंख्यक समाज इस बारे में, भूमंडलीकरण, बाजारवाद आदि, ये सब के कारण उभरने वाला एक नया भारतीय समाज प्रमुख रूप से विद्यमान है और इन मुद्दों को विषय बनाकर कहानियाँ लिखी गई। समकालीन हिंदी कहानी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में 1947 ईस्वी में देश की आज़ादी तथा आज़ादी के बाद बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगों के कारण सदियों से चली आ रही साझी संस्कृति तथा जातीय विरासत के ध्वस्त होने। तो ये एक पॉइंट हो गया कि पहले से जो हमारे क्या है, जो साझी संस्कृति हमारी जो चली आ रही थी, है ना, तो सांप्रदायिक दंगों ने इसको क्या कर दिया, ध्वस्त कर दिया, एक कारण। दूसरा, 1992 में बाबरी मस्जिद के ध्वंस ने बची हुई थोड़ी बहुत आशा को भी मिट्टी में मिला दिया।
इन सब के प्रभाव स्वरूप हिंदी कहानी के इतिहासकारों ने सांप्रदायिकता तथा विभाजन के दंश को झेलते हुए लोगों की प्रतिक्रिया स्वरूप पार्टीशन, है ना, स्वयं प्रकाश द्वारा रचित कहानी पार्टीशन, वैसे ही और अंत में प्रार्थना, उदय प्रकाश का लिखा गया कहानी जैसी कहानियां प्रकाश में आई। 1956 ईस्वी में अंबेडकर द्वारा हिंदू धर्म को छोड़कर अपने समर्थकों के साथ बौद्ध धर्म में प्रवेश करने, है ना, ये भी एक क्या था, महत्वपूर्ण विषय था, है ना, एक, एक बड़ा परिवर्तन था समाज के लिए, है ना। वैसे ही 1967 ईस्वी में पश्चिम बंगाल में जो नक्सलबाड़ी संघर्ष है ना, तो उसमें जो जमींदारों एवं मजदूरों के मध्य हुई हिंसा ने भारतीय समाज, राजनीति तथा गांव के जीवन को बुरी तरह से प्रभावित किया, जिसको भी आधार बनाकर अरुण प्रकाश, राजेश उपाध्याय, मधुकर सिंह, विजयकांत, संजीव, सतीश जमाली, मदन मोहन, दयानंद बटोही, शैवाल आदि कहानीकारों ने अपनी कहानियों का निर्माण किया और वर्ग तथा जाति के कारण शोषित समाज के उत्पीड़न को कटु शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्ति प्रदान की, है ना। अर्थात जो ज्वलंत मुद्दे थे, है ना, तो उन मुद्दों पर इन्होंने कहानियां लिखी। समकालीन कहानी के रचना विधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में 1956 के बाद अंबेडकर के प्रभाव में दलित आंदोलन, है ना, अर्थात जो अंबेडकर उनका प्रभाव में जो दलित आंदोलन चला, या फिर 1967 का जो नक्सलबाड़ी संघर्ष हुआ, या 1992 का जो सांप्रदायिक उन्माद मचा भारत में, या फिर भूमंडलीकरण का बात हो, या आर्थिक उदारीकरण के दुष्प्रभाव के परिणाम स्वरूप जो मेधा पाटकर जैसे सामाजिक कार्यकर्ता है ना, तो उनके द्वारा चलाए जाने वाले जन आंदोलन, प्रगतिशील आंदोलन तथा संगठनों में महिलाओं की निर्णायक भूमिका को अपनी कहानियों का केंद्रीय विषय बनाकर चित्रा मुदगल, अलगा सरानी, सुशीला टाकभोरे, उर्मिला शिरीष, अनामिका, सुधा अरोड़ा जैसे स्त्रियों ने स्वावलंबन तथा शोषण व उत्पीड़न के विरुद्ध संघर्ष करती नारियों का चित्रण करते हुए इसे दिखाया है, है ना। तो इस तरह से इस आंदोलन में स्त्रियों ने भी बढ़ चढ़कर भाग लिया और जो ये प्रमुख स्त्री जो लेखिकाएं हैं इन्होंने भी इसमें अपना योगदान दिया, है ना। तकनीक और संचार क्रांति के आधार पर विश्वग्राम की धारणा को कुछ विचारकों ने आधुनिक समय का सबसे बड़ा छलावा माना, जिसने समकालीन कथाकारों को एक नई जमीन प्रदान की और पंकज निष्ठ, उदय प्रकाश, नासिरा शर्मा, पंकज सुबीर, अखिलेश, संजय खाती आदि की रचनाओं में इससे जुड़े सवालों पर गहराई से विचार किया गया तथा उन्हें विचार तथा बहस का विषय भी बनाया गया, है ना। तो इस तरह से जो उदारीकरण का बात आया या फिर जो विश्वग्राम, है ना, ये जो संकल्पना आया, तो इसको भी टॉपिक बना के बहुत सारी कहानियाँ लिखी गई। इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में समकालीन हिंदी कहानी की जो प्रमुख प्रवृत्तियां हैं, समाज और उसकी प्रतिक्रिया हैं, इस बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही कला, भाषा और जिंदगी का यथार्थ, है ना, इस बारे में बात करेंगे, अल्पसंख्यक समाज के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।